जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि हाल ही में क्या आज कह सकते हैं कि आज ही इंटेग्रा ने हमारे जो हमारा जो PNB का BC PORTAL है इसमें काफ़ी चीज़ें अपडेट किया गया है। तो हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि जो अपडेट हुआ है इसमें कौन-कौन सी चीज़ें नई आई हैं और कौन-कौन सी चीज़ें जो है हमारी जो पुरानी थी वो इफ़ेक्टिव हुई हैं। तो चलिए मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ कि हमारी कौन-कौन सी चीज़ें कहाँ-कहाँ से अपडेट हुई हैं। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं ट्रांजैक्शन पे। ट्रांजैक्शन में ये होता है कि जैसे मान लीजिए हमें बैलेंस इंक्वायरी करना है तो एक चीज़ नई आई हुई है, आप देख सकते हैं। हम अपना बैलेंस इंक्वायरी करते हैं और जैसे ही फिंगर कस्टमर का हम लगाते हैं तो इसमें क्या होता है, एक पॉपअप खुल के आ रहा है, देख सकते हैं आप, ये पॉपअप खुल के आया। इसमें ये नई चीज़ आई है कि पॉपअप खुल के आया है, ठीक है ना। तो पहले ऐसा नहीं था। तो आप देख सकते हैं एपीएस में एक ये नई चीज़ हो गई। और दूसरा मैं आपको बताने वाला हूँ, बाकी तो सब एपीएस में ये चीज़ें हैं। कार्ड पे में, कार्ड पे में एरर आ रहा है, जैसे जब आप ट्रांजैक्शन करते हैं तो कुछ इस तरीके से एरर आ रहा है कि your pin pad serial number is not valid. तो ये तो काफ़ी दिक्कत आ रही है, मतलब ये अभी डिसेबल ही समझ लो। थर्ड चीज़ है थर्ड पार्टी। इसमें हम लोगों के लिए एक पॉजिटिव चीज़ आया है कि मान लीजिए मैं आपको दिखा दे रहा हूँ बैलेंस जमा करके। हाँ, जब किसी कस्टमर के अकाउंट में आप पैसा जमा करते थे पहले तो क्या होता था, आपको पता नहीं होता था कि कस्टमर के अकाउंट में कितना बैलेंस है। बट अभी जैसे हम डिपॉजिट करते हैं, मान लीजिए हम इस कस्टमर के खाते में सौ रुपया जमा कर रहे हैं, तो जैसे ही आप जमा करते हैं इसमें एक पॉपअप खुल के आएगा। अब मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, मैंने जमा किया और कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं पॉपअप में इसमें टोटल बैलेंस भी आपका दिखाएगा। जैसे कि ये आपको दिख रहा है एक सौ छब्बीस रुपया, अकाउंट बैलेंस एक सौ छब्बीस रुपया। तो आप यहाँ से कस्टमर को बता सकते हैं कि आपके अकाउंट में जिसके खाते में आपने डाला है उसके अकाउंट में इतना बैलेंस हो चुका है। तो ये हम लोगों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। बट जब आप ओके करेंगे तो जो कस्टमर को रिसिप्ट मिलता है उसमें कोई भी अवेलेबल बैलेंस नहीं शो करेगा। तो ये सिक्योरिटी पर्पज़ की वजह से ऐसा किया गया है, लेकिन हाँ आप बैलेंस की जानकारी रख सकते हैं। दूसरी चीज़ है एमपीएस। तो एमपीएस में फ़िलहाल कोई बदलाव नहीं हुआ है, जैसा था वैसा ही है। और ट्रांजैक्शन हिस्ट्री तो आपको पता है कि गायब है, जब से ये लोग हटाएं तब से लाए नहीं है। ये बहुत अच्छी बात नहीं है, इंटेग्रा को जो है ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट देना चाहिए और काफ़ी लोग इंतज़ार कर रहे हैं। तो यहाँ तक तो आपको हमने बता दिया। और आधार सीडिंग का भी वही हाल है जैसे पुराना था। और सोशल सिक्योरिटी में, हाँ इसमें बहुत बड़ा बदलाव आया है दोस्तों। सोशल सिक्योरिटी में, सोशल सिक्योरिटी में बदलाव आपका ये आया हुआ है कि जैसे ही कस्टमर का, जैसे मान लीजिए कस्टम, पहले क्या होता था, हम लोग खाता खोलते थे तो कस्टमर का जो सोशल सिक्योरिटी है ऑन स्पॉट कर देते थे। लेकिन अभी क्या है कि इसमें टर्म कंडीशन है। कंडीशन ये है कि कस्टमर का अकाउंट अनफ्रीज होना चाहिए, उसके अकाउंट में अवेलेबल बैलेंस होना चाहिए, और थर्ड चीज़ है कि एज, जो क्राइटेरिया होता है एज का, वो बराबर रहेगा तो रियल टाइम में ये पैसा डेबिट करेगा और सोशल सिक्योरिटी स्कीम कर देगा। तो ये थोड़ा दिक्कत होगी हम लोगों के लिए, क्योंकि जब कस्टमर का खाता खोलते हैं तो कस्टमर खुद आता है, बट पासबुक वगैरह लेना होता है तो कस्टमर ना आके उसके परिवार के घर वाले आते हैं, तो इससे थोड़ा इफ़ेक्ट पड़ेगा सोशल सिक्योरिटी स्कीम में। थोड़ा इसका जो रेशियो है वो कम ज़रूर होगा, चाहे दस ही परसेंट हो। तो ये आपका सोशल सिक्योरिटी स्कीम हो गया। और चौथा चीज़ है ई ए एस ई सर्विस। तो इसमें अभी हम देख सकते हैं ये सारी चीज़ें डिसेबल कर दी गई हैं। इसमें आपको सबमिट का ऑप्शन या ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन किसी में भी नहीं मिलने वाला है। तो शायद कुछ गलती हुई है इंटेग्रा से, हो सकता है कल तक आ जाए। और हमारा इसमें ई ए एस सर्विस में सारी चीज़ें हटा दीजिएगा, सबमिट और ऑथेंटिकेशन दोनों हटा दिया गया, मतलब आज तो हो ही नहीं पाया। और इनरोलमेंट में क्या है कि अकाउंट तो खुल रहा है बट फॉर्म नहीं आ रहा है, ठीक है। तो और ना ही हम लोग अकाउंट नंबर निकाल पा रहे हैं। पहले इस सर्विस से ई ए एस ई सर्विस से हम लोग अकाउंट नंबर निकाल लेते थे। तो अभी तो हम देख पा रहे हैं कि सारी चीज़ें निगेटिव जा रही हैं। पासबुक प्रिंटर चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और आप लोग भी पोर्टल चला रहे हैं, आपको पता होगा कि हमको लग रहा है कि एक ही चीज़ हम लोगों के लिए पॉजिटिव आई है, वो थर्ड पार्टी डिपॉजिट में कि हम कस्टमर का बैलेंस जान सकते हैं। बाकी सारी चीज़ों में निगेटिव आई है, जो भी है हम लोगों के लिए सही नहीं है और सोशल स्कीम के लिए भी ये सही नहीं है। तो आशा करता हूँ हमारी जानकारी आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और एक चीज़ और बताना देना चाहता हूँ दोस्तों कि पिन पैड, जो लोग पहले पिन पैड इस्तेमाल कर रहे थे उनका जो है device device serial number invalid बता रहा है। तो उसको क्या करना है कि आपको सर्किल ऑफिस से कनेक्ट करा के उसको मैपिंग करवानी पड़ेगी, तभी आपका डिवाइस चलेगा। और एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, मैं हालांकि ये कभी बोलता नहीं हूँ लेकिन इस बार ज़रूर बोलूँगा कि हमारा जो चैनल है इसी तरीके से सपोर्ट करेगा आपका, और इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, इससे हमारी खुशी बढ़ेगी और मैं वीडियो पे और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाना चाहूँगा। तो चलिए इसी के साथ सत श्री अकाल, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम।